जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है आपका one of the most awaiting videos. यह वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि यह वीडियो महामैराथन महाराजा सुहेलदेव विश्वविद्यालय आजमगढ़ BEd first year first paper principles of education का संपूर्ण वीडियो वन शॉट में हम ख़त्म करेंगे, जहां पे हम बात करेंगे all in one unit one two three four सभी पूरा सब्जेक्ट जो है आपका इस वीडियो में कवर अप होने वाला है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके रिवीजन के हिसाब से। मैं एक चीज़ यहाँ पे डिस्क्लेमर कर दूँ बच्चों कि इस वीडियो में हम आपके इस सब्जेक्ट्स की संपूर्ण syllabus को डिस्कस करेंगे रिवीजन के हिसाब से, क्योंकि ये वन शॉट है और ये मैराथन है, तो हम रिवीजन के तौर पे देखेंगे। जिन बच्चों का इस बार एग्ज़ाम है उनके लिए, जो बच्चे अगली साल आ रहे हैं वो शुरू से हम पढ़ाई करेंगे। लेकिन आइए दोस्तों इस वीडियो में हम देखते हैं आपका first paper BEd first semester principles of education का वन बाय वन। तो दोस्तों शुरू करेंगे हम UNIT-1 से बिना किसी देरी के बच्चों। UNIT-1 में आप देखेंगे आपके क्या पॉइंट है। पहला पॉइंट है एजुकेशन कॉन्सेप्ट ऑफ मीनिंग, दूसरा education its nature and definition. तो पहले इन दो पॉइंट को ख़त्म कर लेते हैं, एजुकेशन कॉन्सेप्ट एंड मीनिंग। तो एजुकेशन का कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट को कहते हैं हिंदी में अवधारणा। तो शिक्षा की अवधारणा क्या होती है और शिक्षा का अर्थ क्या होता है, आइए ज़रा इसको देखते हैं। फिर हम देखेंगे शिक्षा की प्रकृति और शिक्षा की परिभाषा। तो चलिए दोस्तों ये दो पॉइंट को हम यहाँ पे पहले ख़त्म करते हैं। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं पहले यहाँ से कि शिक्षा का अर्थ क्या होता है बच्चों। दोस्तों शिक्षा को हम दो तरीके से परिभाषित कर सकते हैं। पहला हिंदी सभ्यता के अनुसार, जैसे कि शिक्षा शब्द संस्कृत के सिच धातु में अप्रत्यय लगाने से बना है, राइट, जिसका अर्थ होता है कि सीखना या सिखाना। जो भी कार्य व्यक्ति को नवीन अनुभव एवं नवीन ज्ञान प्रदान करता है वह शिक्षा कहलाता है। शिक्षा को केवल विद्यालय में ही प्राप्त नहीं किया जा सकता, अपितु शिक्षा हर एक वो इंसान से प्राप्त किया जा सकता है जो हमें नवीन ज्ञान से परिचित कराता हो, वो हमें क्या कहलाता है, शिक्षा कहलाता है। दूसरे शब्दों में अगर हम शिक्षा के अर्थ की बात करें तो आप, आपको भी पता है, सबको पता है कि शिक्षा को अंग्रेजी में एजुकेशन कहते हैं और एजुकेशन शब्द लैटिन के एडुकेटम से बना है, जो कि एडुकेटम ई और ड्यूको से बनता है। और ई का अर्थ होता है बच्चों, ई का अर्थ होता है अंदर से और ड्यूको का अर्थ होता है बाहर निकालना, अर्थात मानव के आंतरिक शक्तियों को बाहर निकालना ही एजुकेशन कहलाता है। इसका अर्थ है कि हम अच्छी तरह समझ सकते हैं कि शिक्षा मनुष्य के आंतरिक शक्तियों को विकास करने का कार्य करता है। शिक्षा मनुष्य के आंतरिक शक्तियों को बाहर लाता है, यही वास्तव में क्या कहलाता है बच्चों, शिक्षा कहलाता है। और यही शिक्षा का अर्थ हुआ।
अब यहाँ पे आपसे सवाल पूछा जाता है कि शिक्षा की अवधारणा क्या होती है। बच्चों रिवीजन क्लास है तो बिल्कुल ऐसे ही हम देखते चलेंगे और चीज़ें समझ में आ जाएंगी। देखिए शिक्षा का अर्थ आपने देखा कि मानव की आंतरिक शक्तियों का विकास करना शिक्षा है, एजुकेशन है। अब इसकी कॉन्सेप्ट वास्तव में और क्या-क्या शिक्षा करता है बच्चों, तो शिक्षा मानव का विकास करता है। पहला पॉइंट वहीं से लिया जाएगा। शिक्षा एक सामाजिक कार्य है, बिल्कुल सामाजिक कार्य है बच्चों। अगर किसी को आपको कुछ देना है तो सबसे बेहतरीन अगर कोई गिफ्ट है तो वो एजुकेशन है बच्चों। आप किसी को शिक्षा दे दीजिए, आप किसी को ज्ञान दे दीजिए, इससे बेहतरीन कोई उपहार नहीं होता। शिक्षा एक प्रशिक्षण का कार्य है, एक ट्रेनिंग है बच्चों। और इस बात को बीएड से अच्छा कोई नहीं समझ सकता, क्योंकि आप बीएड में टीचर बनने की ट्रेनिंग ले रहे हैं। शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है, ठीक है। शिक्षा वर्तमान युग की डिमांड है, ये वर्तमान युग की मांग है। शिक्षा एक सतत प्रक्रिया, मतलब निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, कभी रुकती नहीं है, जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती रहती है। शिक्षा अभिवृद्धि है, शिक्षा द्विमुखी है, शिक्षा को त्रिमुखी भी कहा जाता है। शिक्षा एक मार्गदर्शन है, शिक्षा हमें दिखाता है कि आपको आगे किस मार्ग पे चलना है। तो शिक्षा की अवधारणा की बात करें बच्चों, इस पॉइंट को आप याद रखिए और याद भी ना रखिए, बिल्कुल समझिए कि शिक्षा आपको क्या करता है। शिक्षा मानव का विकास करता है, शिक्षा सामाजिक कार्य है, शिक्षा ट्रेनिंग है, प्रशिक्षण है। शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है, डिमांड है आज के आज के जनरेशन्स की, आज के युग की, और आज की ही नहीं पहले भी थी, आज की है, और हमेशा से शिक्षा की एक मांग रहेगी। शिक्षा हमेशा चलने वाली प्रक्रिया है। अभिवृद्धि है, द्विमुखी और त्रिमुखी दोनों कहा जाता है। अभी हम देखेंगे शिक्षा क्या है बच्चों। शिक्षा एक मार्गदर्शन है, ठीक है। बताइए ये इन दोनों में कोई समस्या, शिक्षा का कॉन्सेप्ट और शिक्षा की अर्थ कोई समस्या नहीं। अगली पॉइंट हम देख लेते हैं, शिक्षा की प्रकृति क्या होती है और शिक्षा की परिभाषा क्या होती है। तो हम बहुत डीप डेफिनेशन में नहीं जाएंगे शिक्षा की परिभाषा में, जो आसानी से याद हो सके। अरस्तु जी ने कहा था, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करने का कार्य शिक्षा करती है, अरस्तु की परिभाषा। जॉन डीवी, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखिएगा। शिक्षा मनुष्य के सभी क्षमताओं का विकास है जिनसे वह अपने पर्यावरण पर नियंत्रण रख सके और अपनी संभावनाओं को पूरा कर सके। और हमारे आदरणीय स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि व्यक्ति के आंतरिक पहलुओं की अभिव्यक्ति ही क्या कहलाती है बच्चों, शिक्षा कहलाती है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं शिक्षा की प्रकृति की, नेचर की। तो शिक्षा एक जीवन प्रयत्न चलने वाली प्रक्रिया है। शिक्षा एक व्यवस्थित प्रक्रिया है। शिक्षा व्यवहार का संशोधन है। शिक्षा एक प्रशिक्षण है। शिक्षा सर्वांगीण विकास है, मतलब आपके मन, आत्मा, मस्तिष्क सबका विकास करती है शिक्षा। तो शिक्षा की ये प्रकृति हो गई, ठीक है बच्चों। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई समस्या नहीं। शिक्षा की प्रकृति थोड़ा आइए, अगर आपको समस्या लग रही है तो शिक्षा की प्रकृति में थोड़ा और देख लेते हैं। बिल्कुल बच्चों समझते हुए चलना है, ठीक है। चलिए, शिक्षा क्या है बच्चों? शिक्षा आजीवन चलने वाली प्रक्रिया, कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं। शिक्षा एक विकासात्मक कार्य है, मानव का विकास करती है, ओके। शिक्षा एक गतिशील प्रक्रिया है। शिक्षा एक परिवर्तन है, आपके व्यवहारों का परिवर्तन है, ओके बच्चों।
शिक्षा व्यक्ति को प्रशिक्षित करती है, प्रशिक्षित करने की एक प्रक्रिया है। नीचे आप देखेंगे एक्सप्लेन भी किया गया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक्सप्लेनेशन पे मत जाइए अगर आपके पास समय नहीं है तो। इस पॉइंट को रखिए और अपने शब्दों में लिखिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई बच्चों, शिक्षा की प्रकृति हो गई। अगर सवाल आपसे ऐसे पूछा जाता है कि शिक्षा की आवश्यकता क्यों है, तो क्या आप लिख सकते हैं कि शिक्षा मनुष्य को सभ्य बनाने का कार्य करती है। शिक्षा प्राप्त करके मनुष्य समाज के साथ समायोजन कर अनुशासन के साथ जीवन यापन करता है। शिक्षा मनुष्य को आदर्शवादी बनाती है और उसमें नैतिक मूल्यों का विकास करती है। शिक्षा प्राप्त करके व्यक्ति जन्मजात शक्तियों एवं योग्यताओं से परिचित होता है। शिक्षा के द्वारा ही एक समाज अपना विकास करता है और अपनी अलग पहचान बनाता है। तो यह है गई शिक्षा के बारे में, ठीक है बच्चों, आप बिल्कुल लिख सकते हैं बहुत। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट, शिक्षा in broader and the narrow sense. शिक्षा का ब्रॉडर और नैरो सेंस मतलब संकीर्ण और विस्तृत शब्दों में शिक्षा का अर्थ क्या होता है। The meaning of education in the broader and the narrow sense, इसका क्या मतलब होता है बच्चों, बस यहाँ पे आ जाइए। शिक्षा का संकुचित अर्थ का मतलब क्या होता है। देखिए, अगर मैं आपसे यह कह दूं शिक्षा का संकुचित अर्थ का मतलब कि शिक्षा केवल विद्यालयों की चार दीवारी तक सीमित रहती है, बस इसके अलावा कुछ नहीं। अगर कोई व्यक्ति ये कहता है कि शिक्षा केवल विद्यालय में प्राप्त की जा सकती है चार दीवारी के अंदर, तो यह इसका संकुचित अर्थ कहलाता है, ठीक है। उसका संबंध बालक को विद्यालय में प्रदान की जाने वाली शिक्षा से है। दूसरे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि जब बालक को एक पूर्व निश्चित योजना के अनुसार वयस्क वर्ग निश्चित काल में निश्चित पद्धति द्वारा निश्चित प्रकार का ज्ञान, मतलब देखिए एक निश्चित सब निश्चित व्यक्ति के द्वारा निश्चित समय में निश्चित स्थान पर शिक्षा दी जाती है, वह अर्थ शिक्षा का संकुचित अर्थ कहलाता है। मतलब अगर आप ये कहते हैं कि शिक्षा केवल चार दीवारी में यानी कि विद्यालय में प्राप्त होता है, तो यह क्या होता है बच्चों, संकुचित अर्थ हो जाता है। जबकि व्यापक अर्थ का मतलब क्या होता है, व्यापक अर्थ का मतलब होता है कि बच्चों की शिक्षा का व्यापक अर्थ कहते हैं शिक्षा जीवन के प्रत्येक पहलू आते हैं, यह शिक्षा जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि कि बालक अपने जन्म से मृत्यु तक जो कुछ सीखता और अनुभव करता है वास्तव में वही शिक्षा है। अंतर समझ में आ गया बच्चों। संकीर्ण अर्थ का मतलब कि शिक्षा केवल चार दीवारी के अंदर होता है, जबकि व्यापक अर्थ का मतलब होता है कि शिक्षा जीवन से लेकर मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है और शिक्षा आप कहीं से भी सीख सकते हैं, घर से, परिवार से, समाज से, दोस्त से, माँ बाप से, रिश्तेदार से, हर एक जगह से आप शिक्षा ले सकते हैं। वास्तव में इसी प्रकार के शिक्षा को क्या कहते हैं, शिक्षा का व्यापक अर्थ कहते हैं। समझ में आ गई बच्चों? नैरो सेंस और ब्रॉडर सेंस का मतलब यही हो गई, ठीक है बच्चों। चलिए अगला पॉइंट है बच्चों, aims for edu-, aims for education for democratic life, लोकतांत्रिक जीवन के लिए शिक्षा का क्या उद्देश्य है। अब यहाँ पे आपको खुद से समझना पड़ेगा लोकतंत्र का मतलब क्या होता है बच्चों। लोकतंत्र का मतलब होता है, डेमोक्रेसी का मतलब होता है जनता का जनता द्वारा जनता के लिए शासन, ठीक है। अब शिक्षा इसमें क्या भूमिका निभाती है, तो एक लोकतांत्रिक देश में शिक्षा क्या निभाती है, जस्टिस मतलब न्याय की बात करती है बच्चों, समानता की बात करती है, इक्वालिटी की बात करती है बच्चों, प्रेम और सहयोग की बात करती है, लव एंड सपोर्ट की बात करती है, एक दूसरे से केयर की बात करती है। तो एक लोकतांत्रिक देश के लिए शिक्षा का क्या उद्देश्य होता है, इसको आपको अपने शब्दों में लिखना है, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई समस्या लिख सकते हैं, मतलब न्याय, समानता, विश्वास, प्रेम, सहयोग, इन सब को, ये सब क्या है, शिक्षा का लोकतांत्रिक देश के लिए उद्देश्य है, ठीक है। चलिए अगला है बच्चों, फंक्शन ऑफ एजुकेशन का मतलब शिक्षा के कार्य, ठीक है। अब एजुकेशन फॉर ह्यूमन लाइफ, मानव जीवन के लिए शिक्षा का क्या कार्य है, आइए देख लेते हैं। इसको आसान से समझ सकते हैं। एक व्यक्ति के लिए आपके जीवन में शिक्षा क्या कर सकती है, आपके आचरण को बेहतर बनाती है, नैतिक। आइए देख लेते हैं बच्चे, कोई बात नहीं। मानव जीवन के लिए अगर आप शिक्षा पूछे तो सबसे पहले लिखिए कि मानव जीवन के लिए शिक्षा क्या है। मनुष्य के जीवन का मार्ग प्रदर्शित करती है शिक्षा। बेहतर समाज के निर्माण को सुशिक्षित नागरिक में महत्वपूर्ण भूमिका होती है। देखिए, इंसानों में सोचने की शक्ति होती है, इसलिए वो सभी प्राणियों में श्रेष्ठ हैं और अशिक्षित मनुष्य की सोच पशु के समान होती है, वह सही गलत का फैसला नहीं कर पाता। इसीलिए शिक्षा मानव जीवन के लिए बहुत ही आवश्यक है, ठीक है बच्चों। अब क्या क्या कार्य करती है मानव जीवन के लिए शिक्षा, क्या करती है? एक शिक्षा मानव जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति करती है। आवश्यकताओं की पूर्ति का मतलब, मान लीजिए आपको किसी चीज़ को लिखना है या पढ़ना है, किसी बात तक संदेश पहुंचाना है, तो आपकी जो भी आवश्यकताएं हैं आप इसकी पूर्ति से कर सकते हैं। आप शिक्षा के द्वारा आप खुद को विकसित कर सकते हैं, लोगों से बात कर सकते हैं, समाज में स्थापित कर सकते हैं अपने आप को, आपकी जो भी ज़रूरतें हैं दोस्तों उसकी पूर्ति कर सकते हैं। आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, आपको कहीं गिड़गिड़ाने की ज़रूरत नहीं है, आप एक आत्मनिर्भर बन सकते हैं अगर आप एक शिक्षित व्यक्ति हैं तो, ठीक है बच्चों। व्यवसायिक कुशलता की प्राप्ति शिक्षा के माध्यम से आप अपना कोई रोजगार शुरू कर सकते हैं, आप कहीं अच्छा जॉब पा सकते हैं, आप अपना व्यवसाय कर सकते हैं। तो शिक्षा एक मनुष्य के लिए क्या करती है बच्चों, व्यवसाय की कुशलता, achievement of the vocational efficiency, आपको एक स्किल्स डेवलप कराती है। अच्छे नागरिकों, ये बहुत ही बेहतरीन है बच्चों, अच्छे नागरिकों का निर्माण करती है। एक शिक्षा देखेंगे, पढ़ा लिखा इंसान ना, पढ़ा लिखा और शिक्षित दोनों में थोड़ा सा फ़र्क होता है, फिर मगर फिर भी आप अक्सर देखेंगे ना, शिक्षित व्यक्तियों की लड़ाई नहीं होती, ठीक है, और जो लोग होते हैं अशिक्षित उनकी हमेशा लड़ाई होती है मोहल्ले में। क्यों? क्योंकि उधर वो अच्छी नागरिकता वाली क्वालिटी नहीं है कि कैसे बर्दाश्त करना है, कहाँ पे सहना है, कैसे करना है। तो शिक्षा क्या करती है, एक अच्छे नागरिक को निर्माण करती है, व्यक्तित्व का विकास करती है। थोड़ा दोस्तों थोड़ा सा हम चलेंगे फास्ट क्योंकि पूरा syllabus कंप्लीट करना है। ओके बच्चों, चलिए, व्यक्तित्व का विकास करती है, आपके कैरेक्टर का डेवलपमेंट करता है, सॉरी पर्सनालिटी, आपके व्यक्तित्व का मतलब पर्सनालिटी डेवलपमेंट होती है, चरित्र का मतलब आपका कैरेक्टर, आपका आचरण अच्छा होता है, झूठ, धोखा, फरेब, ये सब चीज़ों से आप बचते हैं। स्वाभाविक शक्तियाँ, आपके अंदर की जो स्वाभाविक शक्तियाँ हैं, जैसे सोचने की, चलने की, उठने की, बैठने की, लिखने की, पढ़ने की, बोलने की, इन इन स्वाभाविक शक्तियों का विकास होता है। और मूल प्रवृत्ति जैसे गुस्सा, प्रेम, इन सारी चीज़, ईर्ष्या, चिड़चिड़ापन, इन सब सारी चीज़ों पे आपका कंट्रोल आता है शिक्षा के द्वारा। तो ये सारी चीज़ें क्या बच्चों, मानव जीवन के लिए शिक्षा की आवश्यकता। अगर आप कहेंगे तो इन चीज़ों को एक्सप्लेन भी कर दिया जाएगा, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप खुद से इसको, इसके बारे में लिख सकते हैं, ये पॉइंट आप याद रखिएगा, ठीक है बच्चों, मानव जीवन के लिए शिक्षा। अगला हम बात कर लेते हैं बच्चों समाज के लिए शिक्षा, ठीक है। अगला आपका पॉइंट भी यही होगा, समाज के लिए शिक्षा। तो अब देखिए समाज के लिए शिक्षा क्या करता है, आपके सामाजिक विरासत को बचाता है, आपको बताएगा, ठीक है, आपके रीति रिवाज, आपकी परंपराएं, आपके नैतिकता, विश्वास, धर्म, आदर्श, मान्यताएं आदि, इन सब का ज्ञान कराकर बच्चों आपके सामाजिक विरासत के संरक्षित करता है। प्रिजर्वेशन ऑफ कल्चर हेरिटेज, आपको क्या कहता है, सुरक्षित रखता है। सामाजिक सुधार एवं प्रगति, मान लीजिए आपसे पहले समाज में कोई बुराई हो, जैसे पहले थी, पहले जो भी समाज में बुराइयां थी, जैसे कि बालिकाओं को शिक्षा ना देना या फिर महिलाओं को कम आंकना, उनको जॉब के लिए नहीं भेजना, इन सब चीज़ों की जो बुराइयां थी उसको आप क्या कर सकते हैं बच्चों, शिक्षा के द्वारा ख़त्म कर सकते हैं। तो जो आप समाज आपके अंदर बुराई है उसको सुधार कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब देखिए आप क्या देख रहे हैं, आप देख रहे हैं बच्चों समाज के लिए शिक्षा का क्या कार्य है, समाज के लिए शिक्षा का क्या उपयोग है। ओके बच्चों, चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं बच्चों सामाजिक नियंत्रण। आप सोशल कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कोरोना के समय में देखा आपने, कोरोना के समय में क्या हमें हमें सामाजिक कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी था, और जहाँ पे शिक्षित लोग होंगे वहाँ पे आपको कंट्रोल करना और आसान होता है, क्योंकि वो चीज़ों को समझते हैं। सामाजिक परिवर्तन बच्चों, सोशल चेंजेस, कि अपने आप को कैसे आधुनिक दौर में अपने आप को बदलना है, तो सोशल चेंजेस, ये वो सारे पॉइंट है बच्चों जैसे आप लिख सकते हैं। बालक का समाजीकरण, समाज के साथ समन्वय स्थापित करना और सामाजिक भावना का समावेश, ये सारी चीज़ें किसके अंतर्गत आती है बच्चों, शिक्षा के द्वारा समाज का उपयोग होता है। तो आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो आपको लगेगा कि कुछ नहीं है, बिल्कुल कुछ है ही नहीं, आप लिख सकते हैं बच्चों, आप आसानी से लिख सकते हैं। तो आपने देखा मानव जीवन के लिए शिक्षा, नैतिकता का निर्माण, चरित्र का निर्माण, व्यक्तित्व का निर्माण, शारीरिक शक्तियों का निर्माण। समाज में देखा आपने समाजीकरण, सामाजिक हेरिटेज को बचाना, समाज को परिवर्तन करना, कुरीतियाँ बुराइयों को रोकना, ये समाज के लिए शिक्षा का कार्य है। अब आइए देख लेते हैं बच्चों नेशनल लाइफ, ठीक है, राष्ट्र के लिए शिक्षा का क्या कार्य है और वर्ल्ड के लिए, दुनिया के लिए शिक्षा का क्या कार्य है, ठीक है बच्चों। चलिए आइए देख लेते हैं। अगर हम राष्ट्र के लिए शिक्षा के कार्यों की बात करें तो आपका सबसे प्राथमिक कार्य बच्चों कि कुशल कार्यकर्ताओं की पूर्ति, supply of the skilled worker. आपके देश के अंदर जो भी आपके कार्य हैं, आपके देश के नागरिक मिल के करें इन चीज़ों को। तो शिक्षा का सबसे पहला कार्य है कि देश के लिए कुशल कार्यकर्ता, कुशल कार्य कारीगर हमें चाहिए, ठीक है, जिससे शिक्षा के द्वारा मिलता है। व्यक्तिगत हित को सार्वजनिक हित से निम्न समझना। आप मान लीजिए मेरा पर्सनल क्या फ़ायदा है, यह बात की बात है, पहले हमें ये देखना है कि समाज का क्या फ़ायदा है, मतलब देश हमारे लिए पहले है, हमारा सेल्फ इंटरेस्ट बाद में, हम बाद में सेल्फिश अपने बारे में सोचेंगे, पहले हम देश के बारे में सोचेंगे। इस चीज़ की भावना, इसकी सोच हमें शिक्षा के द्वारा मिलता है। अगला देख लेते हैं बच्चों, नागरिक एवं सामाजिक कर्तव्यों की भावना, भावनाओं का समावेश कि देश के प्रति हमारे क्या कर्तव्य हैं, किसी नागरिक के प्रति हमारा क्या कर्तव्य है, इन सारी चीज़ों को हमें कहाँ से मिलती है बच्चों, हमें मिलती है शिक्षा के द्वारा। और राष्ट्र के विकास में आपकी भागीदारी क्या है, तो राष्ट्र का विकास आप कैसे कर सकते हैं, शिक्षा के द्वारा आपको जानना मिलता है। और राष्ट्र में एकता, एक राष्ट्र को हम कैसे एक सूत्र में बांधें, एक भारतीयता की बात है, खास तौर पे हमारे देश में जहाँ पे अनेक धर्म, जाति, प्रथाएं हैं, भाषाएं हैं, अनेक क्षेत्र हैं, उस देश में भी हम एक राष्ट्र को लेके कैसे चले, ये शिक्षा का कार्य है बच्चों। शिक्षा के द्वारा इस चीज़ों को प्राप्त किया जाता है। और भावात्मक एकता, इमोशनली यूनिटी, कि हम एक दूसरे को भारतीय इमोशंस के साथ जुड़े रहें, तो ये सारी चीज़ें क्या होती है बच्चों, शिक्षा के कार्य के अंतर्गत आती हैं। राष्ट्रीय अनुशासन, ठीक है बच्चों, राष्ट्रीय अनुशासन और नेतृत्व के लिए परीक्षण, एक अच्छा लीडर बने, एक अच्छा नेता बने, ट्रेनिंग फॉर द लीडरशिप और सांस्कृतिक विरासत से संपर्क और व्यक्तिगत हित को सार्वजनिक हित से निम्न रखना। फिर से वही बात आ रही है, मनुष्य को इस प्रकार प्रशिक्षित करना कि वो देश को, देश के कल्याण की बात करे, योग्य नागरिकों का निर्माण। तो ये सारी चीज़ें बच्चों देश के लिए शिक्षा के कार्य लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं बच्चों। ये सारी चीज़ें क्या है बच्चों, देश के लिए शिक्षा के कार्य। हम चलिए, और अंतर्राष्ट्रीय के लिए बच्चों, वर्ल्ड के लिए क्या है, तो ओलिवर ने कहा था अंतर्राष्ट्रीय एकता, अंतर्राष्ट्रीयता का एक भावना है जो व्यक्ति को यह बताती है कि वह अपने राज्य का ही सदस्य नहीं वरना पूरे पूरे विश्व का नागरिक है। तो ठीक, अंतर्राष्ट्रीय में हमें क्या शिक्षा का कार्य होता है, मानव के शोषण के रोकथाम हेतु। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीयकरण में आप देखेंगे कि मानव के रोकथाम, जैसे कि कोई ऐसा नहीं कि आप किसी और देश में आप जा रहे हैं तो वहाँ पे आपको शोषित किया जाए, बिल्कुल नहीं। युद्ध को रोकने के लिए, राष्ट्र की आज़ादी के लिए कि आप एक राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र तक जा सकते हैं, राष्ट्रहित की सुरक्षा के लिए शिक्षा जरूरी है और संकीर्ण राष्ट्रवादी विचारधारा को रोकने के लिए भी शिक्षा की जरूरी है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय अवबोध या फिर इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग के लिए शिक्षा की ज़रूरतें होती हैं। बिल्कुल घबराइए मत, इसी प्रकार से आपके पेपर आएंगे और आप अपने शब्दों में लिख के आइएगा, बहुत अच्छा पेपर हुआ है। तो आप फर्स्ट यूनिट हम इस प्रकार से यहाँ पे समाप्त करेंगे। आप समझ गए होंगे अपने शब्दों में, आप बहुत अच्छा लिख सकते हैं। अब आइए देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, वो है एजेंसीज ऑफ एजुकेशन, जिसको हम हिंदी में कहते हैं, सेकेंड यूनिट है ये, कि शैक्षिक अभिकरण। शैक्षिक अभिकरण क्या होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट। आइए दोस्तों इसको हम देखते हैं। यहाँ पे शिक्षा अभिकरण की बात करें कि शिक्षा अभिकरण किसे कहते हैं, तो शिक्षा अभिकरण से हमारा तात्पर्य उन विभिन्न स्रोतों, संस्थाओं या संगठन से है जिनमें छात्र शिक्षा ग्रहण करते हैं। अब छात्र शिक्षा कहाँ ग्रहण करते हैं? साथ छात्र विद्यालय से शिक्षा ग्रहण करते हैं, परिवार से शिक्षा ग्रहण करते हैं, समाज से शिक्षा ग्रहण करते हैं। तो ये सारी चीज़ें अभिकरण के अंतर्गत आती हैं। अभिकरण क्या होता है बच्चों, देखिए अभिकरण को हम अंग्रेजी में कहते हैं एजेंसी। और एजेंसी का क्या काम होता है? एजेंसी में एक एजेंट होता है जो हमारे उस कार्य को पूरा करता है। ठीक है, ठीक उसी प्रकार से कि शिक्षा अभिकरण वे तत्व कारण स्थान है जो बालक के शिक्षा को प्रभावित करते हैं या बालक के शिक्षा पे प्रभाव डालते हैं। अब आइए शैक्षिक अभिकरण के रूप में देखिए, शैक्षिक अभिकरण के अगर हम प्रकार की बात करें तो मुख्य तीन प्रकार से कहे जाते हैं, औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक। इसके अलावा भी दो होते हैं, सक्रिय और निष्क्रिय। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे हम तीनों को देख लेते हैं, औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक। औपचारिक शिक्षा का मतलब आपका स्कूल, आपका पुस्तकालय, संग्रहालय, धार्मिक संस्थाएं, कथा विधिकाएँ और व्यायामशाला। अब देखिए वो संस्थाएं जहाँ पे पढ़ने का समय निश्चित हो, ठीक है, आप स्कूल में जाते हैं, एक निश्चित समय पे जाते हैं, स्थान भी निश्चित हो, आप इस स्थान पे जाते हैं। दूसरा, आपको शिक्षा देने वाले व्यक्ति भी निश्चित हो, मतलब, और आपका पाठ्यक्रम भी निश्चित हो। तो जब आपका स्थान, समय, पाठ्यक्रम और पढ़ाने वाले व्यक्ति निश्चित होते हैं, उस प्रकार के शैक्षिक अभिकरण को हम कहते हैं औपचारिक अभिकरण। ठीक है, अनौपचारिक अभिकरण जो कि निश्चित नहीं होता, आप कहीं से भी, परिवार से, खेल से, समुदाय से, समाज से, आप अपने प्रेस से मतलब न्यूज़पेपर से सीख सकते हैं, टेलीविज़न से सीख सकते हैं, रेडियो से, सिनेमा से, पत्र पत्रिकाएँ से। यहाँ पे पढ़ाने वाला कोई फिक्स नहीं होता। घर परिवार में आपको कुछ पापा जी से, कुछ दादाजी से, कुछ मम्मी जी से, कुछ भैया से, भाभी से, हर एक जगह से आपको सीखने को मिलता है। खेल समुदाय में आप खेल से में अगर आप देखेंगे कभी-कभी मैत्रिक भावना, संघर्ष, कैसे पेशेंस, ये सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ें आती है अनौपचारिक अभिकरण के रूप में, जहाँ पे कोई स्थान, समय, पढ़ाने वाले व्यक्ति ये निश्चित नहीं होता। अनौप निरौपचारिक मतलब नॉन फॉर्मल को इन दोनों के बीच की कड़ी माना जाता है। यहाँ पे इसकी भी कुछ गुण रहते हैं और इसके भी कुछ गुण रहते हैं। अब देखिए, प्रौढ़ शिक्षा, सतत शिक्षा, खुली शिक्षा, दूरस्थ शिक्षा। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है बच्चों दूरस्थ शिक्षा।
यहाँ पे जैसे मान लीजिए आप किसी यूनिवर्सिटी से आप डिस्टेंस लर्निंग का कोर्स कर रहे हैं, वहाँ पे आपका syllabus फिक्स रहेगा, आपका पाठ्यक्रम फिक्स रहेगा, ठीक है, आपका समय फिक्स रहेगा कि दो साल में आपको पढ़ना है, लेकिन ये फिक्स नहीं रहता है कि आपको कहाँ से पढ़ना है, ठीक है, किस विद्यालय से, किस शिक्षक से पढ़ना है, किस किताब से पढ़ना है, आप कहीं से भी सीख सकते हैं। तो यहाँ पे ये इन दोनों के बीच की कड़ी होती है, जहाँ पे आपका समय निश्चित होता है, पाठ्यक्रम निश्चित होता है, लेकिन स्थान निश्चित नहीं होता, आप कहीं से पढ़ सकते हैं। तो ये हो गया निरौपचारिक अभिकरण। अब आइए आपके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे और दिए गए हैं बच्चों। वो प्रश्न है बच्चों, होम, होम यहाँ पे आपने देख लिया formal, non formal agency, informal agency, और आपने देख लिया एजुकेशनल एजेंसी। अब यहाँ पे आ रहा है कि home as an active informal agency, घर या परिवार एक बच्चे को कैसे शैक्षिक अभिकरण के रूप में, एजुकेशनल एजेंसीज के रूप में हेल्प करता है। अब आइए इसको देखते हैं। तो हम सबको पता है कि जो हमारा परिवार होता है वो सीखने का प्रथम स्थान होता है। हम जो भी चीज़ें सीखते हैं सबसे पहले अपने परिवार से सीखते हैं। हमारा मोरल यानी कि नैतिकता कैसा होगा, हमारा सामाजिक व्यवहार कैसे होगा, ये हमें परिवार से शिक्षा मिलती है। तो आप यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि परिवार का प्रमुख कार्य भावी जीवन की आधारशीलता का निर्माण है। अतः परिवार शिक्षा कार्य का एक बहुआयाम होता है, जिनका संक्षिप्त विवेचना नीचे किया जा रहा है। पहला क्या है बच्चों, परिवार सीखने का प्रथम स्थान है। सामाजिक और नैतिक प्रशिक्षण हमें परिवार से मिलता है। दूसरों से अनुकूलन, मतलब हमारे घर वाले जैसे करते हैं हम वैसे ही अनुकूलन करते हैं, दूसरों के साथ हम एडजस्ट करते हैं। सामाजिक व्यवहार का आधार होता है, ठीक है। मूल्यों व आदतों का विकास, आपकी आदतें कैसी होंगी, आपकी मूल्य कैसे होंगे, इस सब का विकास जो होता है परिवार से होता है। अच्छी आदतों का निर्माण भी परिवार से होता है। पसंद व रुचियों का विकास, अगर घर परिवार के लोग राजनीति से जुड़े हैं तो बच्चों के भी चीज़ें राजनीति से जुड़ी जाती हैं, शिक्षा से जुड़े हैं तो शिक्षा, व्यापार से जुड़े हैं तो व्यापार। इसी प्रकार से आप देखेंगे तो परिवार हमें पसंद एवं रुचियों का विकास कराता है। और भी कुछ अन्य पॉइंट हैं, आप बिल्कुल अपने शब्दों में लिखिएगा इन चीज़ों को। मानसिक व भावात्मक प्रवृत्ति का निर्माण, व्यक्ति व्यक्तिगतता का निर्माण, इंडिविजुअलिटी का निर्माण, प्रेम की शिक्षा, निस्वार्थता की भावना, तो ये सारी चीज़ें वो पॉइंट है जो हमें परिवार से मिलती हैं। ठीक उसी प्रकार से अगर हम बात करें कि एक बालक के शिक्षा के ऊपर कम्युनिटी यानी कि आपका समुदाय कैसे प्रभावित करता है, ठीक है, तो शारीरिक विकास का प्रभाव। अब मान लीजिए आप देखेंगे हरियाणा की तरफ या पंजाब की तरफ, पंजाब की तरफ खेती ज़्यादा होती है या फिर हरियाणा की तरफ लोग कुश्ती ज़्यादा करते हैं, तो उस समाज में वो भावना या फिर वो प्रचलन है कुश्ती का, तो वहाँ पे शारीरिक ताकतें या फिर बलवान ज़्यादा लोग होते हैं। तो बिल्कुल आपके समुदाय का प्रभाव पड़ता है आपके शारीरिक विकास पे, सामाजिक विकास पे, क्योंकि आपके समाज कैसा है, किस भाषा में बोली जाती है, क्या खाया जाता है, आप कैसे रहते हैं, तो ये सारी चीज़ें। मानसिक प्रभाव भी आपके समुदाय पे डिपेंड करता है।
अगर हम अगली बात करें तो राजनीतिक प्रभाव, जैसे उत्तर प्रदेश राजनीति का गढ़ माना जाता है, तो यहाँ के समुदाय में राजनीति का गढ़ माना जाता है, तो यहाँ पर राजनीतिक प्रभाव भी समुदाय के द्वारा पड़ता है। आर्थिक प्रभाव, इकोनॉमिक, अगर आप देखेंगे गुजरात के प्रांत में, तो गुजरात में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे इकोनॉमिकल, वहाँ पे बहुत लोग बाहर जॉब करने नहीं जाते, ठीक है, या फिर केरला की अगर हम बात करें, लेकिन हम यूपी से लोग ज़्यादा जाते हैं। तो आर्थिक प्रभाव भी पड़ता है कि आपका समुदाय कैसा है, आप जॉब को प्रेफर करते हैं, बिजनेस को प्रेफर करते हैं, किन चीज़ों को, सरकारी जॉब को प्रेफर करते हैं, प्राइवेट जॉब को, तो ये समुदाय का भी प्रभाव पड़ता है इसके ऊपर। नैतिक मोरल इफेक्ट, सांस्कृतिक प्रभाव और बच्चों सांप्रदायिक कुप्रथा कुप्रभाव भी कह सकते हैं। कुछ कुछ गलत इन्फ्लुएंस भी हो जाती हैं, कम्युनल इन्फ्लुएंस की हम इस चीज़ों से बहुत ज़्यादा जुड़े होते हैं, तो इन सारी चीज़ों का समुदाय के से द्वारा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। चलिए अगर हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं बच्चों, नेक्स्ट हमारा पॉइंट क्या है, नेक्स्ट हमारा पॉइंट है राज्य। राज्य एक शैक्षिक अभिकरण के रूप में कैसे कार्य करता है, ठीक है। तो अब राज्य कैसे काम करेगा, शिक्षा के व्यय को पूरा करने का उपाय ढूंढेगा राज्य, ठीक है, कि शिक्षा के व्यय जो भी पैसे के खर्चे हैं वो राज्य किस प्रकार से लेता है, इनकम टैक्स के माध्यम से या फिर वैट टैक्स के माध्यम से, अलग-अलग तरीके से टैक्स लेके वो शिक्षा के ऊपर खर्च, खर्च करता है। विद्यालय पद्धति का सामान्य नियंत्रण, ठीक है, कि कब से कब तक स्कूल चलना है, उस सब चीज़ को कंट्रोल करना है। योग्य शिक्षकों की व्यवस्था करना भी एक राज्य का शैक्षिक अभिकरण के रूप में कार्य है। बालकों की शिक्षा के लिए अभिभावकों को प्रेरणा, आप देखेंगे कैंपेन चलाया जाता है, शिविर चलाई जाती है, स्कॉलरशिप बांटी जाती है, ताकि अभिभावक भी प्रेरित हो और अपने बच्चे को स्कूल के लिए भेजें। शिक्षा संस्थानों में सैनिक शिक्षा की व्यवस्था, ठीक है, जैसे कि बच्चे आप आगे चल के अपने देश की भी रक्षा करें, तो इस प्रकार के सैनिक शिक्षा को भी हम क्या करते हैं, राज्य कंट्रोल करता है, राज्य का काम होता है। तो ठीक है बच्चों, कोई समस्या नहीं है, मैं उम्मीद करता हूँ कोई समस्या नहीं है। आप लिख सकते हैं अभिकरण क्या होता है, एक घर कैसे कार्य करता है, समाज कैसे कार्य करता है और राज्य कैसे अभिकरण के रूप में काम करता है, लिख सकते हैं। चलिए बहुत अच्छा। थर्ड, थर्ड यूनिट देखिए, अगर आप थर्ड यूनिट की बात करेंगे तो थर्ड यूनिट में आप का है the learning organisation, vision, mission और ऑब्जेक्टिव। इसका मतलब होता है ना, इसमें जो आपका मोस्टली सवाल पूछा जाता है वो विद्यालय से पूछा जाता है कि विद्यालय किसे कहते हैं, विद्यालय के उद्देश्य क्या हैं, विद्यालय का अर्थ क्या है, इससे बस ये सवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। और अगला सवाल पूछा जाता है characteristic of an effective school. आइए बच्चों देख लेते हैं कि द लर्निंग ऑर्गेनाइजेशंस मतलब यहाँ पे मोस्टली जो आपसे सवाल पूछा जाता है आपके विद्यालय से संबंधित, तो विद्यालय क्या होता है, और साथ ही साथ हम ये देखते हैं कि प्रभावशाली विद्यालय की क्या विशेषताएं होती हैं, वह विद्यालय, किसी विद्यालय को आप इफेक्टिव या प्रभावशाली विद्यालय कहते हैं। आइए उसकी विशेषताओं को देखते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं बच्चों कि प्रभावशाली विद्यालय कैसे बन सकता है, कौन-कौन सुझावों के द्वारा। तो पहला बच्चों, विद्यालय समाज का लघु रूप बने। समाज का लघु रूप का मतलब जिस प्रकार से एक समाज में हर एक जाति धर्म समाज के लोग रहते हैं, ठीक उसी प्रकार से एक विद्यालय में हर एक प्रकार से बच्चे पढ़ाई करें। तो विद्यालय, प्रभावशाली विद्यालय का ये एक विशेषता है कि विद्यालय जो है समाज का लघु रूप होता है, यानी उसमें हर एक संस्कृति, संस्कृत, संस्कृति सभ्यता के लोग भारतीय गंगा जमुना संस्कृति से आच्छादित हुए। अतः विद्यालय में जाति, धर्म, वर्ग आधार पर भेदभाव न हो, वह राष्ट्रीय एकता और सद्भाव के पोषक हो। ठीक है, तो ये हो गई पहली क्वालिटी। पाठ्यक्रम परिवर्तन, पाठ्यक्रम मतलब थोड़ा सा लचीला हो, ऐसा ना हो कि बहुत टफ हो या फिर किसी एक वर्ग विशेष को आकर्षित करती हो, नहीं, वो थोड़ा सा पाठ्यक्रम परिवर्तित हो, लचीला हो, सबके लिए हो, ऐसा पाठ्यक्रम होना चाहिए। विद्यालय और परिवार में सहयोग और संबंध दृढ़ किए जाएँ, मतलब एक सही सहयोग से विद्यालय चले, परिवार के सहयोग से, अभिभावकों के सहयोग से। कहीं ऐसा ना हो कि कोई विद्यालय ऐसा कह दे कि नहीं मैं दोपहर में पढ़ाऊँगा, गर्मियों में दोपहर में पढ़ाऊँगा और ठंडी में सुबह चार बजे पढ़ाऊँगा, तो ऐसा नहीं हो सकता। एक सहयोग की भावना से चले तो इस प्रकार के हम विद्यालय को प्रभावशाली विद्यालय कह सकते हैं और ये एक प्रभावशाली विद्यालय की विशेषता के अंतर्गत आती है। ठीक उसी प्रकार से बच्चों समाज और समुदाय का भी सहयोग हो, विद्यालय और समाज समुदाय तीनों एक सहयोग से आगे चलती हो। ठीक है, नेक्स्ट है विद्यालय सांस्कृतिक केंद्र के रूप में हो, आपकी संस्कृति का, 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 का रक्षा की रक्षा करती हो, आपके संस्कृति को आगे बढ़ाती हो, तो इस प्रकार के विद्यालय होने चाहिए। लोकतांत्रिक वातावरण हो बच्चों, लोकतांत्रिक वातावरण मतलब जहाँ पे, जहाँ पे समानता हो, न्याय हो, आपसी में प्रेम हो, एकता हो, सहयोग हो, इन सारी चीज़ों की भावना का विकास होता हो, इस प्रकार से विद्यालय की यह एक विशेषता है जिसे हम प्रभावशाली विद्यालय कह सकते हैं। योग्य और प्रशिक्षित अध्यापक हो, टीचर भी टैलेंटेड हो, योग्य हो, ट्रेंड हो, ठीक है बच्चों, प्रशिक्षित हो, तो ये वो क्वालिटी हैं जो किसी अगर विद्यालय के अंतर्गत आती हैं तो आप उसे प्रभावशाली विद्यालय कह सकते हैं। दोस्तों बहुत ही शॉर्ट में इसको फिनिश करेंगे। ओके बच्चों, आप इसको अपने शब्दों में लिख सकते हैं, बहुत ही जनरल टॉपिक है ये। अगला पॉइंट देखें दोस्तों, अगला पॉइंट है emerging role of school in the changing context of education. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब है कि शिक्षा के बदलते संदर्भ में विद्यालय की उभरती भूमिका। विद्यालय की क्या भूमिका है शिक्षा के बदलते संदर्भ में? वास्तव में इसको आपको बताना है कि नई शिक्षा प्रणाली के बारे में, जैसे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को चार चरणों में विभाजित किया गया है। पुरानी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 को टेन प्लस टू विद्यालय व्यवस्था को समाप्त करने के पश्चात राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को शिक्षण शास्त्र के आधार पर five plus three plus three plus four एक नई शिक्षा व्यवस्था के बारे में बताया गया। तो आपको ये दिखाना है कि शिक्षा आज के युग में कैसा है, इसका कैसा स्वरूप है। ठीक है, ये हमारा पहला एकेडमिक ढांचा है कि पहले छः से सोलह साल के बच्चे तक दसवीं क्लास में पढ़ाई करते थे, जबकि आज क्या है बच्चों, आज अगर आप देखेंगे तो कुछ इस प्रकार से हमारा शैक्षिक संरचना बनाया गया है। ठीक है, तो इसी चीज़ की तुलना करनी है यहाँ पे।
तो हम देख लेते हैं बस आज की संरचना को। तो आज की संरचना में जो हमारा फाउंडेशन स्टेज है, जो हमारा बेस स्टेज है, वो तीन साल का रखा गया है, ठीक है। तीन साल का मतलब जहाँ पे बच्चे तीन साल तक फाउंडेशन स्टेज में पढ़ेंगे, वो उसको हम कैसे हैं, प्री के जी, एल के जी और यू के जी, इसकी बात की जा रही है, ठीक है, के जी के लिए। नेक्स्ट हमारा दूसरा दूसरा है दोस्तों प्री प्रेटरी स्टेज। यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें तीन से पाँच तक के बच्चों को शामिल किया गया, आठ से ग्यारह साल तक के बच्चे जो कि कक्षाएं तीन से पाँच तक के बच्चों की शामिल किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा बच्चों मिडिल स्टेज। मिडिल स्टेज में मतलब जिसमें कक्षा छः से आठ तक के बच्चे, और लास्ट है हमारा बच्चों सेकेंडरी स्टेज जिसमें नौ से बारह तक के बच्चे। तो इस प्रकार का हमारा शैक्षिक संरचना यहाँ पे रखा गया है। Three plus two, three plus, यहाँ पे, यहाँ पे शुरू में आपका पाँच साल, तीन साल और तीन साल, कुछ इस प्रकार से शैक्षिक संरचना रखा गया, ठीक है। तो इसी के बारे में बात, बात करना कि कैसे हमारा शिक्षा का स्वरूप बदला और कैसे, तो इसको भी आप थोड़ा सा अपने शब्दों में देखिएगा। इस वीडियो में हम इसमें बस इतना ही डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये ना बच्चों खुद में एक बहुत विस्तृत टॉपिक है, तो थोड़ा सा इसको हम यहाँ पे स्किप करते हैं। चलिए अगला प्रश्न आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो क्या है, वो है बच्चों कि प्रोफेशनल वैल्यूज एंड एथिक्स। इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपसे सवाल पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि एक शिक्षक का क्या उत्तरदायित्व है, एक शिक्षक, एक टीचर का क्या उत्तरदायित्व है समाज के प्रति, शिक्षा के प्रति और विद्यार्थी के प्रति। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आइए देखते हैं। ये बड़ा ही ज़्यादा प्रश्न है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ टीचर बहुत ही इंपॉर्टेंट, कई बार आपसे सवाल पूछा जाता है। दो सवाल है बच्चों, एक है शिक्षक का उत्तरदायित्व और दूसरा है शिक्षक के गुण। इन दोनों में से एक प्रश्न तो आपको पूछा जाएगा। तो अगर हम शिक्षक के उत्तरदायित्व की बात करें, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात करें, तो एक शिक्षक का अपने पेशे के प्रति, अपने जॉब के प्रति कुछ दायित्व निम्नलिखित है। छात्रों के प्रति अपने कर्तव्य और जिम्मेदारियों का पालन करना, ठीक है, इसे अपनी ड्यूटी समझना। ऐसा नहीं कि आठ बजे की क्लास है तो दस बजे स्कूल आ रहा है। स्कूल योजनाओं, नीति और कार्यक्रम के विकास में सहयोग करना, वसीयत और दस्तावेज शिक्षण और सिखाने के कार्यक्रम का विकास करना, विकलांग या अन्य विशेष जरूरत वाले छात्रों के को सहित सभी छात्रों के साथ न्याय संगत करना और सबको पढ़ाना। ऐसा नहीं कि अरे यार चलो ये क्या पढ़ेगा, ये नहीं पढ़ पाएगा, इस प्रकार की सोच नहीं रखना, ठीक है। प्रभावी ढंग से प्रबंधन और बच्चों के संरक्षण और कल्याण के लिए कार्यक्रम को लागू करना। आप जो भी सरकार ने संरक्षण और कार्यक्रम लागू बनाए हैं उसको प्रभावी ढंग से लागू करना। पाठ्यक्रम विकास, वितरण और मूल्यांकन, कक्षा प्रबंधन और शिक्षण कौशल की दक्षता हासिल करना, ट्रेनिंग हासिल करना, कुशलतापूर्वक और प्रभावी ढंग से सदैव ईमानदारी, निष्ठा और निष्पक्षता के साथ अपने कर्तव्यों का पालन करना। शिक्षक को किसी भी परिस्थिति में छात्र के समय यौन प्राकृतिक के आचरण के संलग्न नहीं हो, ये ये आप नहीं हो सकते एक टीचर को, ठीक है। आप अट्रैक्ट नहीं हो, आपके लिए सारे विद्यार्थी एक समान है, आपके आपके घर परिवार के सदस्य की तरफ है, आप इसमें कभी नहीं आ सकते।
छात्रों को किसी भी परिस्थिति में शारीरिक, भावात्मक या मानसिक नुकसान नहीं पहुंचाना, विद्यालय प्रशासकों, विशेष सहायता कर्मियों, सहयोगी तथा माता पिता के साथ मिलजुल कर काम करना, ये एक शिक्षक की जिम्मेदारी है। कई बार आपसे सवाल ऐसे भी पूछ लेता है कि एक शिक्षक की जिम्मेदारी बताइए, उत्तरदायित्व तो बताइए विद्यालय के प्रति। तो विद्यालय के प्रति अब उसी चीज़ को लिखा जाएगा कि शिक्षा नीति के राज्य प्रशासनिक नियमों का पालन करना, स्कूल और स्कूल प्रणाली प्रक्रियाओं और नियमों का पालन करना, निर्धारित समय पर कक्षाएं आयोजित करना, छात्र आचरण अनुशासन से संबंधित नियमों का पालन करना तथा उन्हें लागू करना, सौंपी गई जिम्मेदारियों के लिए समयबद्धता तथा उपस्थित दर्शाना और स्कूलों के सभी बैठक और गतिविधियों में भाग लेना। ये स्कूल के प्रति शिक्षक की जिम्मेदारी है। अगर हम छात्र के प्रति जिम्मेदारी की बात करें, उचित भाषा का प्रयोग करना, जो भी उचित भाषा है, ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा मतलब कैजुअल यू नो बदतमीजी से या फिर अच्छी भाषा का प्रयोग करना, सटीक और आप अप टू डेट सामग्री का प्रयोग करना। आप जो उदाहरण दे रहे हैं वो अप मतलब नई चीज़ों जिससे बच्चों को समझ में आए। छात्रों को उचित कार्य होमवर्क प्रदान करना, सभी छात्रों के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझना, ठीक है, छात्रों के पाठ्यक्रम संबंधित ज्ञान प्रदान करना, छात्रों के सर्वांगीण विकास में सहयोग करना, नैतिक मूल्यों का विकास करना, छात्रों में चरित्र मूल्यों का विकास करना और विद्यार्थी को सामाजिक विधि और नियमों से अवगत कराना। तो ये बच्चों ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, छात्र के प्रति एक शिक्षक की जिम्मेदारी कई बार आपसे सवाल पूछा जाता है। अब हम देख लेते हैं कि एक शिक्षक के गुण कौन कौन से होने चाहिए, उसके व्यावसायिक गुण कौन से होने चाहिए, एक टीचर के अंदर क्वालिटीज़ क्या होनी चाहिए। बच्चों एक टीचर के सबसे पहले उसका व्यक्तिगत गुण होना चाहिए, मतलब एक उत्तम चरित्र हो, आदर्श हो, ठीक है, उनके, अ, उनकी प्रवृत्ति, अच्छी आदतें, छात्रों के प्रति संवेदनशीलता, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, इस प्रकार की उनकी कुछ पर्सनल क्वालिटीज़ होनी चाहिए। और बौद्धिक तथा भावनात्मक गुण होना चाहिए, मतलब थोड़ा सा परिश्रमी हो, अन्य व्यक्तियों को प्रोत्साहित प्रदान करे, सहानुभूति व्यवहार, भावात्मक संतुलन, चिंता मुक्त, आशावादी, सकारात्मक दृष्टिकोण। तो इस प्रकार से बच्चों थोड़ा सा उनके अंदर भौतिक और भावनात्मक गुण भी होना चाहिए। व्यक्तिगत, सामाजिक तथा आचार संहिता के गुण, मतलब छात्र के हित में सोचने वाले व्यक्ति हों, ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा दृढ़ हो, बहुत ज़्यादा कठोर सज़ा दें या फिर तो छात्र हित का भी ख्याल रखे, छात्र हित ऐसी हो, समाज के गुणों का भी ध्यान रखे, सुझाव देने की प्रवृत्ति हो। कभी-कभी बच्चे कुछ आपसे स्कूल से बाहर भी चीज़ें को पूछते हैं तो वो भी आपको समझाना पड़ेगा। बाल मनोवैज्ञानिक का ज्ञान हो कि बच्चों की साइकोलॉजी के बच्चे कैसे बिहेव करते हैं, बच्चे कैसे चलते हैं, बच्चे कैसे सीखते हैं, तो आपको नॉलेज ऑफ चाइल्ड साइकोलॉजी भी होना चाहिए। विषय वस्तु का ज्ञान हो बच्चों, जो आप विषय पढ़ा रहे हैं उसका ज्ञान होना चाहिए उस टीचर को, और शिक्षण कौशल का ज्ञान, आपके टीचिंग स्किल्स का भी नॉलेज हो, आप अच्छे प्रशिक्षण शिक्षक हैं, आप अच्छे ट्रेंड टीचर होने चाहिए। तो दोस्तों इस यूनिट में फिलहाल इतना ही। इससे बच्चों यही सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। इसमें अगर हम बात करें शिक्षक की उत्तरदायित्व, तो शिक्षक के गुण, और अगर हम यहाँ पे बात करें प्रभावशाली विद्यालय की विशेषताएं और तो इस वीडियो, इस यूनिट में फिलहाल इतना ही बच्चों, यहीं से आपसे सवाल पूछे जाते हैं। अब हम देख लेते हैं लास्ट यूनिट बच्चों, आपका लास्ट यूनिट क्या है? चौथा यूनिट है status and problem of education in India, कि प्राइमरी एजुकेशन में क्या-क्या प्रॉब्लम है इंडिया में, उसको हम देखेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं इसको। इसको हम देखेंगे अगले वीडियो में। तो इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है तो मोबाइल डेटा से अपलोड करने में प्रॉब्लम होता है और मैं अपलोड नहीं कर पाता हूँ। दोस्तों बाकी ये पूरी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें, मुझे आपके कमेंट का बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। और समय कम बचा है दोस्तों, अपने कॉलेज ग्रुप में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, अपने बेस्ट फ्रेंड तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, ताकि वो भी एक वन शॉट में इस वीडियो को देख के ज़्यादा से ज़्यादा नंबर गेन कर सकें। प्लीज़ आपकी वजह से किसी का भला हो सकता है। तो बिना किसी देरी के बच्चों इस वीडियो के लिंक को आप अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें और कमेंट में बताएं कि मेरी यह मेहनत आपको कैसी लगी, मेरे द्वारा बताई गई ये बातें आपको कैसी लगी। और एग्ज़ाम देकर आने के बाद प्लीज़ कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि आपका पेपर कैसा हुआ। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, अपना खूब ख्याल रखिए। मेरी तरफ से आपको परीक्षा के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, ऑल द वेरी बेस्ट. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत साथियों।